दो कुट किला देता किया बाकी मेरे तेरोड दे दो कुट किला हांजी किद्दान ठीक ठाको सारे हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टी वे फेवरे चैनल दी विस्की पीडिया मैं हूँ आपका होस्ट अमिज दोस्तो आज इस चैनल पे धमाकेदा रिव्यू होगा किंग फिशर अल्ट्रा की बड़ी बहन का किंग फिशर अल्ट्रा मैक्स का बड़ी बहन बोल सकते हो बड़ा भाई बोल सकते हो ये उसका stronger variant है King Fischer Ultra एक light beer है और King Fischer Ultra Max एक stronger variant है King Fischer Ultra का तो जानेंगे कि इसका taste उससे better है या नहीं किस range में किस price में ये market में मिल जाती है और इसके क्या ingredients हैं सबी चीज़ें के उपर बात करेंगे प्लीज वीडियो में अंट तक बने रहिए और अगर आप इस चैनल पे नहीं हैं तो दमाकेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को subscribe करो, वीडियो को like करो और जादा से जादा अपने दोस्तों के साथ share करो गाइस ये है bottle King Fischer Ultra Max की same bottle King Fischer Ultra की भी होती है बस इसकी जो labeling है ये black color से की गई है जो की sign है कि ये एक strong beer है color देखने में ये Ultra से थोड़ा dark लग रहा है थोड़ा darker color है तो चलिए जल्दी से इसके ingredients देख लेते हैं 650 ml की bottle है, 1500 ml की bottle तो इसके ingredients है दोस्तो water, malted barley, rice का use किया गया है maze, इसमे added sugar डाली गई है जो की मुझे अच्छी नहीं लगी इसमें added sugar ना डालते तो ये एक काफी बढ़िया beer होती उसके बाद hopes and yeast का इसमें use किया गया है तो rice, maze, adjuncts इसमें डाले गई है hopes and yeast वो सबी में डलते ही है और sugar इसमें added डाली गई है ता कि इसकी जो alcohol percent है वो थोड़ी बढ़ जाए alcohol percent की बात की जाए तो ये 8% से जादा नहीं है लेकिन 5% से जादा है तो आब मान के चलिए 6% से लेके 7% तक आपको इसमें alcohol stand मिल जाएगी beer मेरी चिल्ड है जादा गरम मैं होने इसको दूंगा नहीं तो जल्दी से इसको पूर करते हैं तो दोस्तो हमारी beer हमारे glass में आ गई है बाई जो इसके bubbles हैं जो इसकी fizz है ना बहुत ज़्यादा जबरदस्त है head इसका काफी अच्छा बना है क्योंकि इसमें adjuncts डाले गए है इस वज़ा से काफी अच्छा इसका head बना है color इसका थोड़ा dark है अगर हम kingfisher ultra से देखते हैं तो थोड़ा dark है लेकिन जो fizz है ना इसका जो bubbles है ना तमाकेदार bubbles है बहुत बढ़िया लग रहे हैं जल्दी से skinosing करते हैं on the nose थोड़ी सी मुझे alcohol की note इसमें आई है थोड़ी सी citrus ही है ये maltiness इसमें लग रही है तो भाई fizziness तो काफी मज़ेदार है अब जल्दी से taste कते हैं टेस्ट वाइस ठीक है हलकी सी कड़वी है लेकिन वो कड़वापन जावा देर तक नहीं रहता बाद में एक मिठास आपके पैलेट पे आ जाती है fizziness बहुत जादा अच्छी है काफी crisp लग रही है ये टंग के उपर citrus ही लग रही है और hops का एक काफी अच्छा taste इसमें आ रहा है सिरफ एक कमी मुझे इसमें लगी है कि ये इसमें added sugar डाली गई है जो कि अगर ना डालते तो ये काफी अच्छी beer होती price की बात कर ली जाए तो आजकल पंजाब में अभी sale लगी हुई है भाई तो अभी ये 180 के आसपास आपको पंजाब में मिल जाएगी और आने वाले दिनों में ये 130-140 की आपको पंजाब में मिल जाएगी वैसे ये चंडीगर में 180 की मिल जाती है और दोसों के नीचे और दोसों के आसपास most of the states में मिल जाती है और उस price range में और उस हिसाब से ये ठीक ठाक भी आ रहा है अगर edit sugar ना डालते तो जादा बढ़िया होती इस range में मैं बोलूँगा Budweiser Magnum इससे जादा बैटर है आपकी क्या राया है आपकी क्या choice है आप नीचे comment करके बता सकते है तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जल मिलेंगे नहीं वीडियो के साथ Till then cheers पीओ और चीओ